कक्षा पाँच के प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम झरोखा पुस्तक परिवेश अध्ययन में से पाठ नंबर बीस अंतरिक्ष की कल्पना के चार उत्तर वाले प्रश्नों को करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो बच्चे चैनल को देख रहे हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं हम आज की क्लास का पहला प्रश्न। रात को जब हम रात को जब हम आसमान में देखते हैं तो हमें क्या दिखाई देते हैं? तारे, सूर्य, धरती, अंधेरा। तो प्यारे बच्चों क्या दिखाई देते हैं? ऑप्शन नंबर एक यानी तारे दिखाई देते हैं। क्या दिखाई देते हैं? तारे। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट। आसमान में जो सबसे बड़ा तारा है, सबसे बड़ा तारा हमें दिखाई देता है, उसे क्या कहते हैं? चांद, तारा, सूर्य, ध्रुव तारा। तो प्यारे बच्चों उसे कहते हैं ध्रुव तारा। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही है। आगे चलते हैं। अमावस्या के दिन चांद कैसा दिखाई देता है? तो प्यारे बच्चों काला, सफेद बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता, पूरा। तो प्यारे बच्चों आप सभी को पता है अमावस्या के दिन चंद्रमा यानी चांद बिल्कुल दिखाई नहीं देता। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर लट्टू की तरह, पृथ्वी अपने अक्ष पर लट्टू की तरह गोल घूमती है और जब एक चक्कर पूरा कर लेती है तो दिन रात बनते हैं। पृथ्वी कितने घंटे में एक चक्कर पूरा करती है? 22 घंटे, 24 घंटे, 23 घंटे, 25 घंटे। तो आपको पता है प्यारे बच्चों कितने घंटे में? 24 घंटे में। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट। आसमान में सात तारे हैं, उनके समूह को क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों उसे तारामंडल कहते हैं, ध्रुव तारा कहते हैं, ग्रुप कहते हैं, सप्तऋषि या तारामंडल कहते हैं। तो सप्तऋषि नाम से ही पता चल रहा है, सात तारे। तो चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, सप्तऋषि तारामंडल कहते हैं। आगे चलते हैं। सौर मंडल में कुछ कितने ग्रह हैं? तो प्यारे बच्चों नौ, आठ, सात, छः। तो प्यारे बच्चों कितने ग्रह हैं सौर मंडल के अंदर? नौ ग्रह थे पहले। कितने ग्रह थे? नौ। लेकिन अब कितने ग्रह हैं प्यारे बच्चों? आठ ग्रह हैं। कितने ग्रह हैं? आठ। तो आपको नौ याद न रख के कितने याद रखने हैं प्यारे बच्चों? ऑप्शन नंबर दो इसका सही करना है। जो लास्ट वाला जो नुमा जो ग्रह है उसको वैज्ञानिकों ने बर्फ का गोला मान लिया प्यारे बच्चों। तो कितने ग्रह याद रखने हैं आपको? आठ ग्रह याद रखने हैं। तो इस इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा प्यारे बच्चों? आठ। ठीक है, क्या होगा? आठ। आगे चलते हैं नेक्स्ट। सौरमंडल की खोज किसने की थी? तो प्यारे बच्चों सौरमंडल की जो खोज की थी वो कोपरनिकस ने की थी। तो ऑप्शन नंबर चार जो है वो इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट। आसमान में तारों के अलग-अलग जो समूह होते हैं उन समूह को क्या कहते हैं? आकाश, तारामंडल, सप्तऋषि ग्रुप। तो प्यारे बच्चों उसको कहते हैं तारामंडल। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा। यहाँ पर तारों के समूह को तारामंडल कहते हैं। ध्रुव तारे से दिशा का पता भी लगाया जा सकता है। ध्रुव तारा किस दिशा में स्थित होता है? तो प्यारे बच्चों ध्रुव तारा स्थित होता है उत्तर दिशा में। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। किस वर्ष मनुष्य चांद पर पहुंचा? तो प्यारे बच्चों उन्नीस सौ उनहत्तर में मनुष्य चांद पर पहुंचा। तो ऑप्शन नंबर एक यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। कब पहुंचा था? उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट। तारों के समूह को क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों तारों के समूह को तारामंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? तारामंडल। तो यहाँ पर चार उत्तर जो दिए हुए हैं उसमें से तीसरा उत्तर सही हो जाएगा। आगे है, चांद पर सबसे पहला व्यक्ति सन उन्नीस सौ उनहत्तर में गया था जो अमेरिका का नागरिक था, उसका नाम क्या था? तो प्यारे बच्चों उसका नाम था नील आर्मस्ट्रॉन्ग। क्या था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? एक नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। अंतरिक्ष में सबसे पहला व्यक्ति 1961 में गया था जो रूस का नागरिक था, उसका नाम क्या था? तो प्यारे बच्चों रूस वाले का जो नाम था वो था यूरी गागरिन। क्या था? Yuri Gagarin। तो ऑप्शन नंबर दो इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने समय में एक चक्कर पूरा करती है? तो पृथ्वी जो है वो लट्टू की तरह अपने अक्ष पर एक चक्कर कितने समय में पूरा करती है? 24 घंटे में। 24 घंटे में। तो ऑप्शन नंबर दो इसका यहाँ पर सही हो जाएगा। मनुष्य सबसे पहले अंतरिक्ष में कब गया था? तो 1961 में गया था। और कहाँ का कौन गया था? यूरी गागरिन गया था। आगे चलते हैं। अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो 1961 में अभी आपको बताया था यूरी गागरिन।
तो यहाँ पर इसका कौन सा सही हो जाएगा? पहला यूरी गागरिन। आगे है, भारत की अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला का नाम बताइए। तो सभी को पता है प्यारे बच्चों, सुनीता विलियम्स, कल्पना चावला, इंदिरा गांधी, बछेंद्री पाल में से कौन सी है? ऑप्शन नंबर दो कल्पना चावला। कल्पना चावला, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा। पूर्णिमा को चाँद कैसा दिखाई देता है प्यारे बच्चों? बिल्कुल गोल दिखाई देता है पूरा, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, भारत के मिसाइल मैन कौन कहलाते हैं? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहलाते हैं, तो ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, पृथ्वी पर लौटते समय कल्पना चावला का अंतरिक्ष यान दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, उस यान का नाम बताना है। तो प्यारे बच्चों, उस यान का नाम पाठ में आपने पढ़ा होगा, क्या नाम था? कोलंबिया यान था। क्या था? कोलंबिया। तो ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। जिस प्रकार जल से घिरे बहुत बड़े भाग को महाद्वीप कहते हैं, उसी प्रकार जल के बहुत बड़े सागर को महासागर कहते हैं। इनमें से कौन सा महासागर नहीं है? हिंद महासागर है, प्रशांत महासागर है, अंटार्कटिका नहीं है, अंध महासागर भी है, तो नहीं पूछा है तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अंटार्कटिका महासागर नहीं है, महाद्वीप है। ये क्या है? महाद्वीप है। तो प्यारे बच्चों आगे चलते हैं। जिस प्रकार हमारे आस पड़ोस में अनेक पड़ोसी रहते हैं, उसी प्रकार वैसे ही भारत के अनेक पड़ोसी देश है। आपको बताना उस देश का नाम जो भारत का पड़ोसी देश नहीं है। श्रीलंका भी है, बांग्लादेश भी है, नेपाल भी है, ईरान नहीं है, तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही हो जाएगा। कल्पना चावला अंतरिक्ष वैज्ञानिक थी जो कितने दिन अंतरिक्ष में रही? तो प्यारे बच्चों वो रही थी सोलह दिन। कितने दिन? सोलह दिन। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तीन। आगे चलते हैं, चाँद पर उतरने वाले नील आर्मस्ट्रांग किस देश के नागरिक थे? तो वो अमेरिका के थे। और प्यारे बच्चों नील आर्मस्ट्रांग कब उतरे थे? उन्नीस सौ उनहत्तर को उतरे थे। आगे चलते हैं, चाँद पर सबसे पहले कौन उतरा था? नील आर्मस्ट्रांग उतरा था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो ने कुछ हथियार बनाए जैसे अग्नि, त्रिशूल, नाग। ये किस प्रकार के हथियार हैं? रॉकेट, मिसाइलें, भगवान शिव के त्रिशूल और नाग, इनमें से कोई नहीं। तो ये हैं प्यारे बच्चों मिसाइलें, मिसाइलों के नाम है ये, अग्नि, त्रिशूल, नाग आदि। आगे चलते हैं नेक्स्ट, कल्पना चावला का हरियाणा के किस शहर से संबंध है? तो कहाँ की है प्यारे बच्चों कल्पना चावला? करनाल की है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट, 2003 की घटना में कल्पना चावला के साथ कितने अन्य अंतरिक्ष यात्रियों की मौत हो गई थी? जब वो वापस आ रहे थे तो छह उसके साथ और यात्री थे। कितने थे? ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा।
पृथ्वी की आकाशगंगा गैलेक्सी को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी की जो आकाशगंगा गैलेक्सी है उसे कहते हैं मंदाकिनी। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी किस रंग की दिखाई देती है? तो प्यारे बच्चों, अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी आपको दिखाई देती है नीली। क्यों दिखाई देती है? क्योंकि इस पर पानी है तो इसलिए नीली दिखाई देती है। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही है। आगे, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? यूरी गागरिन थे। अंतरिक्ष में जाने वाले यूरी गागरिन, और कब गए थे? 1961 में। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट। किस आकाशीय पिंड को पृथ्वी का पुत्र कहा जाता है? तो प्यारे बच्चों, पृथ्वी का पुत्र किसे कहा जाता है? चंद्रमा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक यहां पर इसका सही है। कल्पना चावला अंतरिक्ष वैज्ञानिक की जब दुर्घटना हुई तब पृथ्वी पर पहुंचने में कितना समय बाकी था? तो 16 मिनट पहले। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। आगे चलते हैं, लाल ग्रह किसे कहते हैं? तो प्यारे बच्चों, मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। किस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के लगभग बराबर है? तो शुक्र ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के लगभग बराबर है। आगे है, तारों के समूह को क्या कहते हैं? तो प्यारा प्यारे बच्चों, तारामंडल कहा जाता है। तो प्यारे बच्चों, इस पाठ के जो प्रश्न मैंने आज आपको करवाए, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आए होंगे। धन्यवाद। तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपको बोल रहा हूं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इसी तरह के वीडियो मिलते रहें। धन्यवाद।